बाल विकास एवं मनोविज्ञान से संबंधित जो भी मैं प्रश्न लेकर आया था, सभी बच्चे ने वीडियो को सपोर्ट और अच्छी सहमति दी है। तो इसी के हिसाब से मैं आपका पार्ट फोर वीडियो लेकर आया हूँ, ठीक है। अगर आगे और चाहते हो तो पार्ट फाइव वीडियो लेकर आऊँगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो एक बार कमेंट के बताइएगा, सर आपका वीडियो बहुत ही एनालिसिस हेल्पफुल है, तो आप पार्ट फाइव वीडियो लेकर आएँ। मैं लेकर आऊँगा, आप लोग कहेंगे तो। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए देखिए, यहाँ पर हमने कल क्लासेस देखे थे पार्ट थ्री वीडियो, ठीक है। आज आपका रहेगा पार्ट फोर वीडियो, ठीक है। पार्ट वन वीडियो और पार्ट टू वीडियो को आपने अच्छा एनालिसिस किया है और अच्छे से इसमें कमेंट किए हैं। तो चलिए, ये बहुत आज का जो वीडियो है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आने की संभावनाएं बनती है, ठीक है। तो आपके Hostel warden में मनोविज्ञान से दस नंबर प्रश्न पूछे जा रहे हैं और शिक्षक विभाग में आपके यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। बाल विकास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, बाल विकास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न बाल मनोविज्ञान का। तो पहला प्रश्न है, विकास के अध्ययन के क्षेत्र में निम्नलिखित किसका अभूतपूर्व योगदान है। देखिए, एक बार मैं फिर से कहना चाहूँगा, अगर यह वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है, एनालिसिस करते हो, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पर आए हैं तो जल्दी से वीडियो को एक बार लाइक करके जाइएगा। तो चलिए, इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, पियाजे। क्या हो जाएगा? पियाजे। वीडियो को जितना ज़्यादा आप सपोर्ट करोगे, वीडियो को जितना ज़्यादा आप लाइक करोगे, उसी प्रकार मैं आपको पार्ट फाइव वीडियो लेकर आऊँगा। वीडियो आपको पसंद आता है, वीडियो को लाइक करते चलिएगा। तो चलिए, सेकंड का आंसर हो जाएगा, क्या आ जाएगा? थॉर्नडाइक। प्रयास व त्रुटि का अधिगम, प्रयास व त्रुटि का अधिगम सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा किया गया है? थॉर्नडाइक के द्वारा किया गया है। जितने भी मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जितने भी सभी बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। ये जो मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं कि डिसलेक्सिया संबंधित है। ऑप्शन ए मानसिक विकार, ऑप्शन बी गणितीय विकार, ऑप्शन सी पठन विकार, ऑप्शन सी व्यवहारिक विकार से। तो इसका आंसर आपका सी हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर पठन विकार से, ठीक है। डिसलेक्सिया का जो संबंध है आपका पठन विकार से है, ठीक है, किससे है? पठन विकार से। वीडियो को ज़्यादा काफ़ी पसंद कर रहे हैं इसीलिए मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए चौथा है आपका, विशेष रूप से ज़रूरतमंद बच्चों को क्या होना चाहिए? दूसरे सामान्य बच्चों के साथ होना चाहिए, आपके आंसर ए। चलिए आप लोग कमेंट करके आप बताइए जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। शिक्षा की किंडर गार्डन पद्धति का प्रतिपादन किया है, किसने किया है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, फटाक से आंसर आना चाहिए। हाँ बिल्कुल तैयारी कर रहे हो तो फटाक से आंसर आना चाहिए। शिक्षा की किंडर गार्डन पद्धति का प्रतिपादन किया था, किसने किया था? टीपी नन ने, स्पेंसर ने, फ्रोवेल ने, मॉन्टेसरी ने। तो इसका आंसर बिल्कुल सही है, सी आंसर होगा, फ्रोवेल ने किया है। किसका प्रतिपादन किया है? किंडर गार्डन पद्धति का प्रतिपादन किया है फ्रोवेल ने, है ना। चलिए नेक्स्ट है, एक अभिभावक आपसे विद्यालय में मिलने के लिए कभी नहीं आता तो क्या होगा? आप बच्चे की उपेक्षा करेंगे या फिर अभिभावक को लिखेंगे या आप स्वयं उनसे जाके मिलेंगे या फिर बच्चे को दंड देना शुरू करेंगे। तो देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी सवाल पूछा गया है। यहाँ पर बाल विकास एवं बाल मनोविज्ञान से एक अभिभावक आपसे अगर विद्यालय में मिलने के लिए कभी नहीं जाता तो आप क्या करेंगे? आप स्वयं उनसे मिलने के जाएंगे। ये आपका क्या होगा? स्वाभाविक बात होगा, ये आपका स्वाभाविक बात होगा, है ना। वीडियो आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों या बच्चों या युवाओं कि मेरा वीडियो आपको कैसा लग रहा है, एक बार बताइएगा। अगर मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि अधिक स्टूडेंट के पास यह वीडियो पहुंच सके। मैं डेली आपको रिकॉर्डेड क्लास अपलोड कर रहा हूं टाइम टू टाइम, ठीक है। तो देखिए बहुत इतना मेहनत करने के बाद इतने सारे क्वेश्चन लेकर आता हूं दोस्तों, तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा। बाल्यावस्था को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो बाल्यावस्था को किस नाम से जाना जाता है? टोली आयु बिल्कुल सही है, जीवन का अनोखा काल ये भी सही है, बक्की अवस्था ये भी सही है, तो उपरोक्त आंसर सभी हो जाएगा। टोटल आज हम 25 क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अधिक विद्वानों के अनुसार बाल्यावस्था की अवधि कितनी होती है? जो बाल्यावस्था की अवधि है कितनी वर्ष होती है? 5 से 10, 6 से 12, 3 से 14 या 4 से 18। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। देखिए आप लोग अगर कमेंट करते जाएंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो अधिक विद्वानों के अनुसार बाल्यावस्था की अवधि कितनी होती है? 6 से 12 वर्ष की अवधि तक। जो बाल्यावस्था रहती है ना आपका 6 से 12 वर्ष तक रहती है, ठीक है, वेरी गुड। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कुछ भी हूँ, जैसे भी हूँ, प्रबल हूँ, सूचक बालक की अवस्था कैसी होती है? ये देखिए, मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कुछ भी हूँ, जैसी प्रबल सूचक बालक किस अवस्था में होती है? किशोरावस्था में होती है। आंसर ए। एक बार कमेंट कर दीजिए, प्यारा भरा छोटा सा कमेंट कर दीजिएगा कि आपका वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है सर, तो आप डेली क्लास लेकर आइएगा।
आपका प्यार भरा स्नेह देखकर मुझे पार्ट फाइव लाना पड़ेगा, ठीक है। आप सभी बहुत ही मेरा वीडियो को सपोर्ट कर रहे हैं, तो बिल्कुल वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा दोस्तों। हाँ, एक नवजात शिशु का भार कितना होता है, आप जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। छः पाउंड, नौ पाउंड, आठ पाउंड या बारह पाउंड, आप जल्दी से कमेंट कीजिएगा। बिल्कुल सही आंसर दिए हैं, आंसर बी, ठीक है, नौ पाउंड। सीखना विकास की प्रक्रिया, यह कथन किसका है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, फटाफट कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है दोस्तों? तो ऑप्शन ए हो जाएगा Thorndike, option B Woodworth, option C Skinner, option D Guilford. तो इसका आंसर बी हो जाएगा वुडवर्थ, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए, चिंतन की सबसे बड़ी पहचान क्या होती है? तो चिंतन की सबसे बड़ी पहचान क्या होती है? जो चिंतन करते हैं ना, तो क्या होती है? विचार, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी कल्पना, ऑप्शन सी सृजनात्मकता या ऑप्शन डी समस्या का समाधान। तो इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, बिल्कुल क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। बालक का विकास परिणाम है, तो बालक का क्या विकास परिणाम है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। वंशानुक्रम, वातावरण, वंशानुक्रम वातावरण की अंतःक्रिया या आर्थिक कारकों का। तो जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। एक बार दोस्तों मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि देखिए ये पार्ट फोर वीडियो लेकर आप सभी के लिए लाया हूँ। अगर आप चाहते हैं पार्ट फाइव वीडियो जो आपके लिए रिलेटिव क्वेश्चन के तौर पर पूछा जा रहा है, ठीक है, तो अगर मैं फाइव वीडियो लाना चाहूँगा तो आप एक बार कमेंट कीजिएगा कि सर आपका वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, हम आपके लिए सहमति प्रदान कर रहे हैं। तो चलिए ये आपका आंसर हो जाएगा बिल्कुल सी, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया। ये आपके सी जी टी टी में भी पूछा गया है, शिक्षक भर्ती में भी पूछा गया है और आने वाले एग्जाम आपके बाल विकास मनोविज्ञान में भी पूछा जाएगा Hostel warden में, ठीक है। ये क्या हो गया भाई, काम कैसे नहीं कर रहा है, काम कैसे नहीं कर रहा है? चलिए काम करने स्टार्ट कर दिया है। फिर ये देखिए बार बार रुक जा रहा था ना, कोई बात नहीं है, देखो फिर काम नहीं कर रहा ये, अभी काम किया। चलिए कुछ कारण वजह से रुक जा रहा था, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। मानसिक विकार को प्रभावित करने वाला कारक है, जल्दी से बताइएगा। मानसिक विकार को वंशानुक्रम, परिवार का वातावरण, परिवार की सामाजिक स्थिति, बिल्कुल सही है, सभी आंसर आएगा, ठीक है। परीक्षक और विद्यार्थी के मध्य संबंध क्या होना चाहिए? परीक्षक नहीं है भाई, शिक्षक है ये, ठीक है, शिक्षक है। शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य क्या संपन्न होना चाहिए? स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का। वेरी गुड, इसका आंसर डी होगा, ठीक है। चलिए, बालकों में अधिगम के विकास में निम्न में से सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो देखिए इसका आंसर ए व्यस्त विद्यालय कार्यक्रम, ऑप्शन बी अधिक पाठ्य पुस्तकें, ऑप्शन सी अधिगम उत्प्रेरित वातावरण या ऑप्शन डी उत्सुक माता पिता। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, अधिगम उत्प्रेरित वातावरण। बिल्कुल आंसर सही है। चलिए जन्म के समय बालक में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, जल्दी से कमेंट करना स्टार्ट कीजिएगा। Answer A 270, answer B 206, answer C 250 या आंसर डी 235। तो इनका जवाब बिल्कुल सही आया है 270। ठीक है, तो जन्म के समय, ये आपके जन्म के समय बालक की जो हड्डियों की संख्या होती है आपका 270 है, ऑप्शन ए हो जाएगा। वे कौन सा बाह्य कारक है जो एक बच्चों को कक्षा में रुचि लेने से रोकते हैं? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, संस्कृति व प्रशिक्षण। ठीक है, चलिए इसके बाद है दूसरे वर्ष के अंततः शिशु को शब्द भंडार हो जाता है। कितने शब्द भंडार आते हैं दूसरे वर्ष के अंततः तक शिशु को? 100 शब्द, है ना, कितने? 100 शब्द। बिल्कुल सही है। वीडियो आपको कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बताइएगा। चलिए, शर्म और गर्म जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? देखिए शर्म रहता है, गर्म जैसे शर्माते वगैरह लजाते हैं ना, उसी को बोलते हैं। उसकी भावना का जो विकास होता है आपका बाल्यावस्था में होता है। ठीक है, शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? चलिए आप सभी के लिए क्वेश्चन लेकर आया हूँ ना, ये आप सभी के लिए क्वेश्चन है, प्रश्न है, आप इसका आंसर सभी लोग दें। जितने भी बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं हमारे चैनल को एक बार लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं एक बार चैनल को लाइक कर दीजिएगा। शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? सीखने की प्रक्रिया, जिज्ञासा की प्रवृत्ति या चिंतन की प्रक्रिया, अनुकरण द्वारा सीखने की। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, आप सभी आंसर दीजिएगा, इसका क्या आएगा। मैं आप सभी के लिए क्वेश्चन छोड़ दिया हूँ। ठीक है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए, सामान्य अर्थ में सीखने की प्रक्रिया को या मंद समाप्त होना क्या कहलाता है? सीखने का वक्र कहलाता है। ठीक है, चलिए अब देखिए शिक्षा मनोविज्ञान का सहायक क्या है। एकदम जबरदस्त क्वेश्चन है। शिक्षा मनोविज्ञान सहायक है स्वयं को समझने में, स्वयं को समझने में अगर आप अच्छे से समझ जाते हैं तो बिल्कुल यही शिक्षा मनोविज्ञान ही सहायक है। चलिए इसका आंसर आप बताइएगा क्या आएगा। तुझे मुझे एक बालक दो, मैं उस डॉक्टर, वकील, अध्यापक कुछ भी बना दूंगा, यह कथन किसका है? थार्नडाइक, ब्रूनर, वाटसन या वुडवर्थ? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, वाटसन का। ठीक है, एक बार मैं फिर से कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संज्ञानात्मक विकास का अर्थ होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा अभियोग्यता का विकास। कौन सा हो जाएगा? अभियोग्यता का विकास। अगर आप Hostel warden की तैयारी करना चाहते हैं, labour inspector की तैयारी करना चाहते हैं, तो जल्दी से जाइएगा हमारे चैनल को बिल्कुल subscribe करके रख लीजिएगा, बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा दोस्तों, जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। चलिए ये चलिए क्वेश्चन और देख लेते हैं। ठीक है, चलिए निम्न में से कौन सा लक्षण अंतर्मुखी के व्यक्तित्व नहीं है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, सामाजिकता। ठीक है, कल हम पार्ट फाइव वीडियो अगर लेकर आएंगे, अगर आप चाहो तो। ठीक है, अगर आपको पसंद आता है वीडियो तो हम पार्ट फाइव वीडियो लेकर आएंगे। अगर काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं बच्चे वीडियो, सहभागी करते हैं, सपोर्ट करते हैं, वीडियो में लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, उनको देखकर मैं उन हिसाब से पार्ट फाइव वीडियो लाऊंगा। ठीक है, आप क्या कहना है आप कमेंट में बताइएगा, आप पार्ट फाइव वीडियो लाना चाहिए या फिर नहीं, आप लोग कमेंट करके जरूर।